Hello everybody, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं रमन स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल Legal Glossary पे। सो, जैसा कि गाइज आप सभी ने काफ़ी सारे कमेंट्स किए हैं, काफ़ी सारे लोगों ने मुझे मैसेज भी किए हैं कि B L L B second semester का भाई sociology का अपलोड कर दो जल्दी से, जो भी मटेरियल हो। तो दोस्तों आज मैं अपलोड कर रहा हूँ, बाकी सारी बातें क्यों लेट हुआ, कैसे हुआ, सारी बातें आपको इस वीडियो में आपको बताऊँगा। ओके, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, इस समय जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो समय हो रहा, टाइम हो रहा दो बज के पंद्रह मिनट। ओके, तो रात के वो भी दो बज के पंद्रह मिनट। ओके, तो मैं आप सभी के लिए आ, रात में वीडियो बना रहा हूँ। ओके, क्यों बना रहा हूँ ये भी बताऊँगा। सो पहले बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन हमारा क्या कह रहा है, फर्स्ट वाला क्या है हमारा, the author of the book Hindu social organisation is. Hindu social organisation पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? भगवान दास, सच्चिदानंद, पी एच प्रभु या डी ए के सरन। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो आंसर होगा वो सी वाला होगा। Okay, P H प्रभु। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। Who has written the book modernisation of the Indian tradition. So इसका आंसर होगा हमारा ए बी सी डी हमारे पास है, तो सेकंड का आंसर होगा हमारा C Yogendra Singh. Okay, question number three की तरफ बढ़ते हैं। A marriage in which a woman of upper caste marriage a man of the lower caste is known as. ये क्वेश्चन मैंने कॉन्स्टिट्यूशन में भी इससे रिलेटेड एक पढ़ा था, लेकिन वो क्वेश्चन थोड़ा सा अलग था, सो रिजर्वेशन से रिलेटेड था वो। तो थर्ड का आंसर होगा आपका बी वाला। ओके, सो दोस्तों जैसा कि मैं बता रहा था कि वीडियो मैं काफ़ी लेट में बना रहा हूँ, काफ़ी समय बाद ही अपलोड हो रही है एंड परसों से आप सभी के एग्जाम स्टार्ट है ट्वेल्थ से। सो दोस्तों इसका बनाने का रीज़न बस यही है दोस्तों कि देखिए, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं B L L B and L L B दोनों स्टूडेंट के एग्ज़ाम है दोस्तों, तो मैं सभी लोगों के लिए एम सी क्यू की वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। तो थोड़ा समय लग रहा है, खुद ही आप सभी के लिए आंसर ढूंढ रहा हूँ सभी क्वेश्चन के, क्योंकि अगर आप आंसर की से आंसर पढ़ेंगे तो उसमें से मोस्टली आंसर आपके गलत निकलेंगे। आपने अगर पहले भी पढ़े हैं किसी कहीं से भी, तो वो मोस्टली उसमें से गलत आंसर आपको मिलेंगे। ओके, तो आंसर की के भरोसे आप बिल्कुल मत रहिएगा। Now question, अब बात आती है कि sociology के हंड्रेड क्वेश्चन क्या सुफिशिएंट है, तो ये मैं लास्ट में बताऊंगा, वीडियो बीच में बताऊंगा कि इतने क्वेश्चन सुफिशिएंट है या नहीं है। ओके, इसके बाद कल आप लोगों के लिए पॉलिटिकल साइंस की एक वीडियो और आएगी दोस्तों, जिसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। हर एक पेपर वाले दिन या पेपर से एक दिन पहले हम सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किया करेंगे आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ओके, तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या कह रहा है, the author of caste class and occupation क्या है। So caste class and occupation के लेखक कौन है? सो, इसका आंसर होगा फोर वाले का ए, ओके, गुरैया। इसके बाद बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। Thinker influenced by western sociological thinkers are. So question number five का आपका आंसर होगा my dear friends D वाला। देखिए वॉल्यूम थोड़ी सी स्लो हो सकती है, आवाज़ सही ना आए क्योंकि आ, रात में वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, काफ़ी थक गया हूँ दोस्तों, बट कोई इशू नहीं है। आप सभी के बस अच्छे मार्क्स आने चाहिए, मेरी बस यही कामना है। आप ही लोगों के लिए जो भी कर रहा हूँ आप ही लोगों के लिए कर रहा हूँ। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। How many types of marriage were popular during Vedic era. वैदिक काल में विवाह के कितने प्रकार प्रचलित थे? टेन, फाइव, एट, नाइन। तो एट टाइप्स की मैरिज होती थी वैदिक काल में। ओके, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है हमारा, सॉरी यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है दोस्तों, नहीं नहीं सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका आंसर सी होगा। ओके, Question seven की तरफ बढ़ते हैं। Which among the following is not a solution for poverty reduction. निम्न में से कौन निर्धारित उन्मूलन का उपाय नहीं है? बताइए। मनरेगा, सामाजिक कुरीतियाँ, ट्राइज्म या पंचवर्षीय योजना। सो क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका आंसर होगा B, social evils. Question number eight, which among the following is not a characteristic of caste. जात की विशेषता नहीं है, क्या नहीं है बताइए। सो क्वेश्चन नंबर एट का आपका आंसर होगा डी वाला। Okay, lack of definite occupation, निश्चित व्यवसाय का अभाव। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। When was Pradhan Mantri Gram Gramodaya Yojana implemented. Pradhan Mantri Gramodaya Yojana कब लागू हुई थी? दो हज़ार, दो हज़ार नौ, उन्नीस सौ सत्तानवे या दो हज़ार पाँच में। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का हमारा आंसर होगा ए, दो हज़ार में। Caste is closed class, who said. So जाति एक बंद वर्ग किसने कहा था? तो क्वेश्चन नंबर टेन का हमारा आंसर होगा सी वाला। ओके, मजूमदार एवं मदन ने। Question number eleven, the regulation made for the protection and preserve of women rights are. महिलाओं के अधिकार के संरक्षण एवं सुरक्षा हेतु अधिनियम बनाए गए हैं। Hindu marriage act, dowry prohibition act, special marriage act या ऑल the above. तो देखिए ये तो इलेवन का आंसर होगा आपका डी होगा, सभी के सभी हैं ये। ओके, इसके बाद बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। What do you mean by endogamy. अंतर्विवाह से आप क्या समझते हैं? तो अंतर्विवाह आपको मतलब पता है क्या होता है? अंतर का विवाह का मतलब होता है आ, जब जाति के अपने समूह में विवाह करना। ओके, जाति के अपने समूह में, मैरिज विद the caste, जब कास्ट में हम लोग एक कास्ट का पर्सन सेम कास्ट में शादी करता है। ओके, तो ट्वेल्व ट्वेल्व का आपका आंसर होगा ए वाला। Okay, now question number thirteen की तरफ बढ़ते हैं। Which among the following is not a reason for changes in caste system. जाति व्यवस्था में परिवर्तन के कारक निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? याद रखिए कौन सा नहीं है, कौन सा है ये आपसे नहीं पूछा, तो नहीं वाला हटा देना, लेकिन कौन से हैं ये आपको याद कर लेने होंगे। ओके, तो थर्टीन का आपका आंसर होगा इंडोगेमी, बी वाला। ओके, आराम से आप लोग इसको इसको मत पढ़िए, ए ए सी डी तीनों आपको याद करने होंगे। फोर्टीन का आपका आंसर क्या होगा? Which article of Indian constitution is not related to minorities. So कौन सा क्वेश्चन आपका आर्टिकल जो है वो माइनॉरिटीज़ से रिलेटेड नहीं आपसे पूछा जा रहा है, जैसा कि कॉन्स्टिट्यूशन में हमने पढ़ा था उसमें आपको सेक्शन पता थे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो आपका आंसर होगा my dear friends वो होगा सी वाला। एंड ये क्वेश्चन मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग नहीं रहे हैं इसमें से, इसमें जो sociology के क्वेश्चन मैं भी अभी फिलहाल मैं करा रहा हूँ उसमें कुछ खास मुझे इंपॉर्टेंट नहीं लगे अभी तक। फिलहाल जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं देखते हैं कौन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले, कि क्या इतने सुफिशिएंट होंगे या नहीं होंगे, सब देखेंगे। When the untouchability act was form in India, Bharat में अस्पृश्यता अधिनियम कब बना? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का हमारा आंसर होगा सी, नाइनटीन फिफ्टी फाइव, उन्नीस सौ पचपन में बना था my dear friends. Question sixteen क्या, सोलह क्या करा, dowry prohibition act was formed in. अभी देखिए क्वेश्चन तो इसमें काफ़ी आ रहे हैं, बट क्या ये sociology के परस्पेक्टिव से आपके लिए सही है या नहीं, सारी चीज़ें हम देखेंगे अभी। Okay, so question number sixteen का आपका आंसर होगा ए वाला, नाइनटीन सिक्सटी वन।
What is inter generation conflict क्या था? तो अंतरपीढ़ी संघर्ष क्या है? तो सेवनटीन का आपका आंसर क्या होगा दोस्तों? कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन टू जनरेशन, दो जनरेशन के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, संघर्ष होता, उसी को हम लोग कहते हैं इंटर जनरेशनल कॉन्फ्लिक्ट। ओके, याद रखिएगा चीज। What is ecological? So important question है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एटीन का आपका आंसर होगा ए वाला, study organism in relation to their environment, जीवों का पर्यावरण के साथ संबंध का अध्ययन होना। Okay, question number nineteen, the reason of decline in values of India, Bharat में नैतिक मूल्यों के पतन का कारण क्या है बताइए। सो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आपका जो आंसर होने वाला है वो होगा डी, सभी होगा भाई। ओके, ये वाला, ये वाला, ये वाला, इसलिए ऑल the above सभी सही आंसर है। Question number twenty, which scholar called the Indian species as a museum, किस विद्वान ने भारत को प्रजातियों का अजयंबर बताया है, अजयमघर बताया है, कहा है, बताया है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आपका आंसर होगा बी, रिजले ने। Question number twenty one, which policy has been given importance to make the varna system permanent, वर्ण व्यवस्था को स्थायी बनाने के लिए किस नीति को महत्व दिया गया था बताइए। अनुलोम की, सजात की, बहिर् विवाह की या प्रतिलोम की? So question number twenty one का हमारा आंसर होगा एक, अनुलोम की। Okay, twenty two, what is the basic purpose of varna system to divide the society, वर्ण व्यवस्था का आधारभूत उद्देश्य समाज का किस प्रकार विभाजन करना है? So question number twenty two का आंसर है ए वाला, okay, functional. Question number twenty two का आंसर क्या होगा? ए वाला, फंक्शनल होगा दोस्तों। दोस्तों I hope दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आ रही होगी और हमारी मेहनत आप सभी को पसंद आ रही होगी दोस्तों। ओके, तो अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही हो तो दोस्तों बीच बीच में आपको थोड़ा सा रिमाइंड करता रहूँगा एक दो सेकंड लेते हुए दोस्तों कि प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड अपना रिव्यू फीडबैक जरूर शेयर करें कि अभी तक की जर्नी आपको हमारी कैसी लगी, हमारे इस चैनल की जर्नी आपको अभी तक कैसी लगी, आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं है। सो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर क्या होगा दोस्तों देखते हैं। Who among the following studies the Indian village of Samprit, निम्नलिखित में से किसने भारतीय गांव समीरपेट का अध्ययन किया बताइए। सो क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री का आपका आंसर हो जाएगा बी वाला। Okay, twenty four, who is writer of the book the urban progress, the urban progress नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो चौहान, एस सी दुबे या रिगमैन या मजमूद मजमूदार। सो ट्वेंटी फोर का आपका आंसर होगा सी वाला, okay, Rijmen. Question number twenty five, who is the writer of the book the crisis of India. इसमें बहुत सारी पुस्तकों के नाम पूछे जा रहे हैं दोस्तों, इसको इस पेपर को अभी तक हम लोग देख रहे हैं तो काफ़ी सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आपका आंसर होगा my dear friends Ronaldo Sehgal होंगे या M N Srinivas, D N Majumdar या के एम परिकंकर। तो ट्वेंटी फाइव का आपका आंसर होगा ए वाला। अभी तक हमारे मजमूदार जी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है नहीं, आ नहीं रहे उनके आंसर कोई, देखते हैं आगे चल के मिलते हैं नहीं मिलते हैं। Which of the following is not a characteristic of village. भाई आपसे पूछा जा रहा है कि गांव का बताइए कौन सी विशेषता नहीं है। क्या गांव में कृषि व्यवसाय होता है कि नहीं होता? बिल्कुल होता है। न्यूक्लियर फैमिली होती है कि नहीं होती है भैया? एक एक ही परिवार होते हैं कि नहीं होते बताइए। सो ट्वेंटी सिक्स का आपका आंसर क्या होगा भाई? एक ही एक न्यूक्लियर फैमिली थोड़ी होती है भाई गाँव में, ये थोड़ी कोई कैरेक्टरिस्टिक है इसका। सो ट्वेंटी सिक्स का आपका आंसर होगा बी वाला। Okay, Twenty seven, we call such an association of person who live in a certain part. व्यक्तियों का रेशा संगठन जो एक निश्चित भूभाग में रहता है उसे हम कहते हैं। तो ट्वेंटी सेवन का आंसर होगा बी, कम्युनिटी, समुदाय कहते हैं भाई। जब आप कोई एसोसिएशन पार्ट किसी पार्ट में रहते हैं तो भाई उसको क्या कहते हैं, समूह तो कहते हैं। Who is the writer of the book Hindu society at cross road. काफ़ी सारे पुस्तकों के नाम इसमें पूछे जा रहे हैं, राइटर्स के नाम पूछे जा रहे हैं इस पेपर में अभी तक, जो कि आपके लिए चिंता का विषय है। इसका आंसर होगा डी। वो क्यों वो भी बताऊंगा। Who is the who has given the concept of dominant caste, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। सो ट्वेंटी नाइन का आपका आंसर होगा Srinivas. Okay, question number thirty, what is the basis of satisfaction in western society. पश्चिम समाजों में सतीकरण का आधार क्या है? सो थर्टी का आंसर होगा आपका सी वाला, ओके, क्लास, वर्ग। Thirty one, when was the first census conduct in India. Bharat में प्रथम जनगणना कब हुई थी? क्वेश्चन हम लोग पहले भी किसी सब्जेक्ट में पढ़ चुके हैं, बताएंगे किस सब्जेक्ट में, तो सी वाला आंसर होगा nineteen zero one. Who is the writer of the book Homo Heresius Heresius बताइए कौन है? आ, तो थर्टी टू का आपका आंसर होगा बी वाला। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की तरफ बढ़ते हैं अपने। थर्टी थ्री क्या कह रहा है, in which university was the first development of sociology in India. So Bharat में समाजशास्त्र का विकास सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय में हुआ था? मुंबई, लखनऊ, दिल्ली या none of the above. So thirty three का आपका आंसर होगा ए वाला, मुंबई में। Okay, thirty four, which scholar considered agriculture society as an residuous. तो कौन है ये हमारे? थर्टी फोर का आपका आंसर होगा my dear friends ए वाला। ओके, रॉबर्ट रेडफील्ड। इसके बाद बढ़ते हैं क्वेश्चन थर्टी फाइव की तरफ। Which scholar studies the Tolka village of Bihar. So thirty five का हमारा आंसर होगा my dear friends G S Ghurye. Okay, thirty six क्या, what is it called when the new couple settle their separate family after marriage. जब विवाह के पश्चात नव दंपति अपना अलग परिवार बसा लेते हैं उसे क्या कहते हैं? सो, उसको क्या कहते हैं आप लोग बता सकते हैं? सो थर्टी सिक्स का आपका आंसर होगा six C, new local family, नव स्थायी परिवार। थर्टी सेवन, इसमें आपके फैमिली से रिलेटेड, मैरिज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आपके आएंगे Sociology में। ओके, सो आप ध्यान रखिएगा, मैं इस पर भी कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट लेके आऊँगा, परेशान मत होइए। थर्टी सेवन का आपका क्वेश्चन क्या है, which sociologist has said the the main base of diversity in Indian culture is caste, origin, relation and language. So ये थर्टी सेवन का आपका आंसर होगा एस सी दुबे जी ने कहा था ये। Thirty eight, according to which sociologist the village is an integrate communist in economic, social and cultural term through valid and permanent mutual relation. देखिए इसमें काफ़ी सारे अकॉर्डिंग वाले क्वेश्चन, किसने किसने कहा, किसकी किसकी बुक, काफ़ी क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। इस तरह के अगर क्वेश्चन आते तो बच्चों को काफ़ी डिफिकल्टीज होने वाली हैं। ओके, ये मैं क्लियर कर दे रहा हूँ। इसका आंसर आपका बी वाला होगा। Okay, thirty nine, which of the following is the mainstay of keeping the caste system permanently. निम्नलिखित में से जाति व्यवस्था को स्थायी बनाए रखने वाला प्रमुख आधार कौन है बताइए? इंडस्ट्रियलाइजेशन, अर्बनाइजेशन या इंडोगेमी या एक्सोगेमी। सो थर्टी नाइन का आपका जो आंसर होने वाला है वो होगा सी, इंडोगेमी, अंतर्विवाह।
Which scholar has considered class consequence as the main basis of the formation of class? So ये किसने कहा है बताइए, ये भी बताइए अब किसने कहा है। फोर्टी का आपका आंसर होगा डी, मार्क्स ने कहा था। Okay, which village studied in Mackay Marriott Marriott बताइए। तो फोर्टी वन का आपका आंसर होगा सी वाला। Okay, Kishangarh. Communist consist of the a rural social interaction of the people and their institution in the locality in which they live or disperse from cities in a hamlet or village which from the center of their common activities। निम्नलिखित में से किसके अनुसार एक ग्रामीण समुदाय वह स्थायी क्षेत्र है जिसमें वह निवास करने वाले लोगों को सामाजिक अंतर्क्रिया और उनकी संस्थाएं सम्मिलित हैं, जिससे वह खेतों के चारों ओर बिखरे झोपड़ियों में रहता है और और जो उनकी समा, सामान्य गतिविधियों को केंद्र केंद्र है। तो बयालीस का जो आपका ऑप्शन है आपके सामने चार है, इसका आंसर होगा आपका बी वाला, Saderson. Forty three, who has written the book Vision of India. देखिए एक और बुक आ गई आपके सामने, लेकिन इंपॉर्टेंट है। फोर्टी थ्री का आपका आंसर होगा D, Sidney Lee. Forty four, when a class is somewhat strictly heritage we we may call it caste. किसने कहा था बताइए। फिर से एक और क्वेश्चन आपके लिए आ गया, ए वाला होगा इसका आंसर, कूले ने। Forty five, a social class then in any portion of community marked off, off from the rest by social status. भाइयों और मेरी बहनों, आप सभी से रिक्वेस्ट है अच्छे से इस पेपर को पढ़ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं कितने ज़्यादा इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, किसने क्या कहा था। और सीरियसली बता रहा हूँ मैं दोस्तों, अब मैं खुद अपना बता रहा हूँ यार, प्रॉब्लम होती है किसने क्या कहा था किसने नहीं कहा था। एंड ऊपर से अगर आप एकदम से तैयारी कर रहे हैं, पहले से आपको कुछ भी प्रिपेयर नहीं, तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है इसके लिए। तो प्लीज़ इसको अच्छे से पढ़िएगा, बिल्कुल भी जल्दबाजी मत करिएगा। इसका आंसर होगा C. Who among the following sociologist regarding caste as a cultural reality. देखिए एक और आ गया क्वेश्चन। तो आप लोग समझ सकते हैं किस हिसाब का पेपर बनाया गया था। लग रहा था कि भाई किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का ये पेपर लग रहा है मुझे। देखिए एक बार फिर आपके सामने आएगा, which sociologist studied in Poombacha tribe. तो क्वेश्चन फोर्टी सेवन का जो आपका आंसर होगा, फोर्टी सेवन का आपका आंसर होगा बी वाला। Okay, Sujita Sujit Sinha. A R Desai social change refer to change in. A R Desai ji ने सोशल चेंज कौन से रेफर किए थे बताइए। Structure of society, size of society, density of society या लाइफ स्टाइल इन सोसाइटी। तो अड़तालीस का जो आपका आंसर होगा वो होगा ए, स्ट्रक्चर ऑफ सोसाइटी, सामाजिक संरचना को। Who is the writer of the book the coming of Devi. देखिए फिर से वही क्वेश्चन आपका अगर डेविड हार्डीमैन, लुइस ड्यूनमेंट या ए सी दुबे या डी पी मुखर्जी। तो आपका जो उनचास का आंसर होगा वो होगा ए।
Question number fifty, which of the following is not related to change in rural rural household? आपका ऑप्शन ए क्या है, decline of small industries, B है इंक्रीज इन इंडिविजुअलिस्टिक टेंडेंसी, सी है इंक्रीज इन पॉपुलेशन, सी है सॉरी डी है development of religious sentiment. So आपका हिंदी में पढ़ रहा, निम्नलिखित में से कौन सा कारण ग्रामीण परिवार में परिवर्तन में संबंधित है? ओके, तो फिफ्टी का आपका आंसर जो दोस्तों होगा वो होगा दोस्तों डी वाला, development of religious sentiments. Okay, धार्मिक भावना का विकास। अभी तक मुझे क्वेश्चन मुझे नहीं पता है मैं क्या बताऊं, लेकिन आपको छोड़ना इसमें से एक भी नहीं, सब पढ़ लीजिए। उसमें से हो सकता है इसमें से कौन सा कौन आ जाए, किसी को कुछ नहीं पता है। प्लीज़ आप लोग अच्छे से पढ़िएगा, क्योंकि इसका पेपर मैं सोचा था काफ़ी ईजी आया होगा, बट ईजी नहीं है दोस्तों। अभी तक तो मुझे ईजी नहीं लगा है पेपर, बिल्कुल भी नहीं, कहीं से भी नहीं लगा है। क्वेश्चन है, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तिलक, सांडे, राजा राम मोहन रॉय या ज्योतिबा ज्योतिबाई फूले? आ, तो क्वेश्चन फिफ्टी वन का हमारा आंसर होगा my dear friends D वाला होगा। Okay, question fifty two, who among the following sociologist has considered purity and pollution as the primary characteristic of the caste system? निम्नलिखित में से किस समाजशास्त्री ने भारतीय जाति व्यवस्था के मुख्य विशेषताओं में पवित्रता एवं अपवित्रता को बताया है? Louis Dumont, G S Ghurye, M N Srinivas या योगेंद्र सिंह? तो फिफ्टी टू का आपका आंसर होगा ए वाला। आप देख रहे हैं किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे गए, मुझे कोई लॉजिक नहीं लग रहा है इन क्वेश्चन में, फिर भी आपसे पूछे गए हैं, मुझे नहीं पता क्यों पूछे गए हैं। Fifty three, modernity as a concept in sociology is understood as. समाजशास्त्र में एक अवधारणा के रूप में आधुनिकता को समझा जाता है। Fashion, a way of life, जीवन जीने का ढंग, ए सब कल्चर, एक उप संस्कृति या एक पर्सपेक्टिव समझा जाता है। तो तिरेपन का जो आपका आंसर होने वाला है वो होगा option number B, a way of life, जीवन का ढंग, जीवन जीने का तरीका भाई। Fifty four, with whom among the following are the concept universalisation and parochialization associated? निम्नलिखित में से किसके द्वारा सर्वमान्य का ये बताइए क्वेश्चन, संकीर्णवाद की अवधारणा जुड़ी हुई है। सो फिफ्टी फोर का जो आपका आंसर होने वाला है वो होगा बी वाला। Okay, which of the following tribes initiated the Jharkhand movement? निम्नलिखित में से किस जनजाति ने झारखंड आंदोलन की शुरुआत की थी? भील, बोड़े, संथाल या नागा? तो पचपन का आपका जो आंसर होने वाला है सी होगा। Which is the peasant movement of Indian mobilised by Gandhi? Bharat का कौन सा आंदोलन गांधी जी द्वारा चलाया गया? चंपाचरण आंदोलन, बारदोली आंदोलन, खेड़ा आंदोलन है, मपीला आंदोलन। कोई सोचने की जरूरत नहीं दोस्तों, ये तो आपने पढ़ा ही होगा। छप्पन का आपका आंसर होगा ए वाला, चंपाचरण मूवमेंट आपका चलाया गया था आंदोलन, ओके, ए वाला होगा। Fifty seven, tribes may be an example of family association, community, caste. जनजाति एक उदाहरण हो सकता है जाति का, समुदाय का, समिति का, परिवार का। तो सत्तावन का आपका आंसर होगा सी वाला, ओके, समुदाय, कम्युनिटीज।
The Hindu Marriage Act was enacted in the year, बताइए। अब बताइए किस तरह से आपसे क्वेश्चन आ रहे हैं। हिंदू मैरिज मानता हूँ उसमें मैरिज के बारे में आपके में सिलेबस में, लेकिन क्या आप ये बच्चों से डायरेक्टली लॉ से रिलेटेड ये पूछ लेंगे कि हिंदू मैरिज एक्ट का भी इनेक्ट हुआ था, जबकि अभी तक बच्चों ने अभी तक पढ़ा ही नहीं, हिंदू मैरिज एक्ट उनके में इस बार है भी नहीं नेक्स्ट सेमेस्टर में। फिर आप इस तरह से इलॉजिकल क्वेश्चन किस तरह से आप पूछ सकते हैं, मुझे बिलीव नहीं हो रहा है, बट फिर भी क्या किया जा सकता है। क्या आप इस पेपर से हैप्पी हैं अभी तक या नहीं, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरी बात से आप एग्री कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। फिफ्टी एट का आपका नाइनटीन फिफ्टी फाइव होगा। Which among the following is not a feature of village, निम्नलिखित में से कौन सा एक गांव की विशेषता नहीं है? तो ए है लेस पॉपुलेशन, बी है लेस डाइवर्सिटी कम विविधता, सी है इम्पर्सनल इल रिलेशनशिप आवश्यकता संबंध, या डी है प्रेडोमिनेंस ऑफ प्राइमरी ऑक्यूपेशन प्राथमिक व्यवसाय की प्रधानता। सो फिफ्टी नाइन का जो आपका आंसर होगा वो होगा सी वाला। ओके, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की तरफ। Who among the following described marriage as an universal institute, भाई किसने कहा था कि विवाह को सर्वव्यापी संस्था के रूप में स्पष्ट किया है, किसने किया बताइए? टेलर, ब्रिफर्ड, वेस्टरमार्क या स्पेंसर ने? तो क्वेश्चन नंबर साठ का आपका आंसर होगा वेस्टमार्क ने, सी वाला। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन की तरफ बढ़ रहे हैं दोस्तों। आ, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई है गाइस। अगर पसंद आई तो दोस्तों फटाफट से यार लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो एंड घंटी ज़रूर बता देना बजा देना जो पड़ोस में लगी होती है, क्योंकि यार काफ़ी सारे स्टूडेंट वो घंटी बजाते नहीं है, फिर उनकी वीडियो जैसे ही हम लोग अपलोड करते हैं उनको पता नहीं चलता। तो यार तुरंत अपलोड तुरंत बजा दो। और टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन करो, उस पर जो भी अपडेट्स आती हैं आपको फ़ौरन से मिल जाती हैं। ओके, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप की भी और टेलीग्राम चैनल की। चैनल में ये सारी चीज़ें पोस्ट होती है, ग्रुप में ये आप कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन की तरफ पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन हमारा क्या कह रहा है, in which of the following communities poly polygamy prevails, निम्नलिखित में से किस समुदाय में बहुपत्नी विवाह का प्रचलन है बताइए। खास ट्राइब खस ट्राइब में या गौंड ट्राइब में, मुस्लिम कम्युनिटी में या ऑल ऑफ देम। तो सिक्सटी वन का आंसर आपका डी होगा। करंटली इस समय डी वाला option is the correct answer. Okay, आज की सिचुएशन, आज के समय का मैं बता रहा हूँ, डी वाला होगा। Okay, question number sixty two, out of the following marriage is क्या है बताइए। निम्नलिखित में से विवाह है बताइए। एक एसोसिएशन है, एक फॉकवे जनरीति, एक संस्था या एक ग्रुप है। सो सिक्सटी टू का जो आपका आंसर होगा सी होगा, एक संस्था। Which of the which among the following is not a not an endogamous group, निम्नलिखित में से कौन सा एक अंतर्विवाह समूह नहीं है? जाति, वर्ण, गोत्र, धर्म बताइए। तो सिक्सटी थ्री का आपका आंसर होगा सी वाला, गोत्र।
Marriage of high caste man with the low caste women is called. देखिए क्वेश्चन रिपीट हो गया अभी अभी हमने इससे पहले क्वेश्चन ऑलरेडी किया हुआ है। तो सिक्सटी फोर का आंसर हमने क्या पढ़ा था, आप इसका आंसर हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में। Okay, sixty five, in which of the following article there is a provision for reservation for tribal welfare. कौन सा आर्टिकल है जो ट्राइब्स के लिए रिजर्वेशन प्रोवाइड कराता है? तो सिक्सटी फाइव का आपका आंसर होगा सी वाला। आवाज़ दोस्तों सही नहीं आ रही थोड़ी आ, थोड़ा मुझे लगता है मेरा गला थोड़ा बैठ गया क्योंकि इतनी देर से मैं आप वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी वीडियो मैंने आज बना डाली है दोस्तों बैठ के, मुझे लगता है मैं छः से सात घंटे से बैठ के वीडियो बना रहा हूँ आप सभी लोगों के लिए। सो थोड़ा आवाज़ में थोड़ा फ़र्क है, बट कोई नहीं, आ, पूरी आज ये बना के रहेंगे। और इसके बाद आप लोगों के लिए भी पॉलिटिकल साइंस और सभी सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस आनी बाकी हैं। तो आप यार लाइक कर देना, बस इतनी मेरी मेहनत को सफल बना देना, आप लोग अच्छे नंबर ला के सफल बना देना। ओके, सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन क्या है हमारा, under which article of the constitution Hindi has been recognise as the official language. Now ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बट क्या ये एग्जाम में आएगा इस बार, मुझे नहीं पता आएगा या नहीं का, मेरे अकॉर्डिंग नहीं आना चाहिए और ना ही पूछा जाएगा ये। बट मैं क्यों कह रहा हूँ कि मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि आप आर्टिकल्स के क्वेश्चन इसमें क्यों पूछ रहे हैं। In which of the following article there, देखिए एक और क्वेश्चन आ गया, there is a provision for special officer for tribal welfare. निम्नलिखित किस में से किस अनुच्छेद में जनजातीय कल्याण हेतु विशेष अधिकार की व्यवस्था का प्रावधान है? सो सिक्सटी सेवन का आपका जो आंसर होने वाला है बी होगा। Okay, article three thirty eight. Sixty eight की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following sociologist has called the caste engage in agriculture work as a backward class. निम्नलिखित किस समय में से किस समाजशास्त्र ने कृषि कार्य करने वाली जातियों को पिछड़ा वर्ग कहा है? योगेंद्र सिंह, एस सी दुबे, आनंदबाई, राधा कमल मुखर्जी। तो सिक्सटी एट का जो आपका आंसर होने वाला है सी। ओके, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन की तरफ। In which introduction is the process of reasoning from particular case to whole group of cases, from concentrated fact to generalize from individual instant to the universe. तो सिक्सटी नाइन का जो आपका आंसर होने वाला है वो बी होने वाला है। ओके, मैं ज़्यादा वीडियो क्वेश्चन ज़्यादा लंबे नहीं पढ़ूंगा और ना ही ज़्यादा आंसर बनाऊंगा क्योंकि आ, मुझे लगता है मेरा गला बैठ गया, आवाज़ ज़्यादा नहीं आ रही सही से। चलिए मैं जल्द जल्द से जल्द आपको बना देता हूँ, फिर मैं थोड़ा रेस्ट कर लेता हूँ। Okay, so question number seventy हमारा क्या कह रहा है, who has given the concept of great tradition and small tradition. So दीर्घ एवं लघु परंपरा की अवधारणा को किसने प्रस्तुत किया है? तो सेवेंटी का आपका आंसर होगा डी वाला। Okay, ready file. Question number seventy one, which sociology has studied Indian Jajmani system. So seventy one का आपका आंसर होगा ए वाला, ऑस्कर लेविस। सेवेंटी टू की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जल्द से जल्द मैं वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। Which sociology has sociologist has named small democracy to Indian village. भारतीय गांवों को लघु गणतंत्र की संज्ञा किस समाजशास्त्र ने दी है? Mackim Marriott, Oscar Lewis, Charles Metcalfe या डॉक्टर गिल। तो सेवेंटी टू का आपका आंसर होगा सी वाला। ओके, इसके बाद बढ़ते हैं सेवेंटी थ्री की तरफ। Who has named backward Hindus to Indian tribes? भारतीय जनजाति को पिछड़े हुए हिंदू की संज्ञा किसने दी थी? मजमूदार ने, हॉबल्स ने, गुरिये ने, चार्ल्स विनकी ने। सो सेवेंटी थ्री का जो आपका आंसर होने वाला है my dear friends वो होगा सी, गुरिये ने। Seventy four, in which state Kuki tribes lives? Andhra Pradesh, Madhya Pradesh, Assam या राजस्थान। इस समय तो आप जान ही सकते हैं जान सकते हैं कि कितना कुकीज़ और कौन से ट्राइब्स हैं, आप उनका नाम बताइए जिनका मैंने ऊपर पढ़ा है, उनके बारे में भी आपको बताया था उनके बीच में कितना कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है मणिपुर में। सो सेवेंटी फोर का जो आपका आंसर होगा वो सी होगा, Assam. Seventy five, according to which of the following sociologist culture is the main made part of the environment? निम्नलिखित में से किस समाजशास्त्री के अनुसार सांस्कृतिक पर्यावरण का मानव निर्मित भाग है? ऑप्शन है Herskovits, B Tylor, C Kroeber या डी कल्लू खान। क्लू खान क्लू खान, वाह क्लू खान क्या नाम है। सो सेवेंटी फाइव का आंसर होगा आपका ए वाला। Okay. Seventy six, the name of which sociologist is associated with the study of Indian language and dialects? तो सेवेंटी सिक्स का जो आपका आंसर होगा वो होगा सी वाला। Okay, George Grierson. Seventy seven, who said among the following that is in India India in spite of religious custom, language and social and material difference a special uniformity of life can be seen from Kanyakumari to the Himalaya? तो आपका ऑप्शन होगा, हिंदी वाले बच्चों ने पढ़ लिया होगा I hope दोस्तों। ऑप्शन है आपके हर्बर्ट रीजले, बी है राधा कुमुद मुखर्जी, सी है सी I am जोड़ या डी है वेरियन एलवेर एल्विन। तो सेवेंटी सेवन का जो आपका आंसर होने वाला है ए होगा। दोस्तों आप लोग एक काम करिएगा दोस्तों, ये तो मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ और भी पढ़ाऊँगा दोस्तों। जैसा कि आप कभी भी, वैसे तो आप कॉलेज कम जाते हैं दोस्तों, लेकिन कभी भी अगर आप कॉलेज वगैरह जाएँ, आप अपने जूनियर्स या सीनियर्स से मिलें तो उनकी हेल्प के लिए आप एक काम करिएगा दोस्तों, एक आ, आप उनसे ये बताइएगा दोस्तों कि यूट्यूब पे एक Legal Glossary चैनल है, आप लोग वहाँ पे जाइए, आपको हेल्पफुल वीडियोस आपको वहाँ पे मिलेंगे। आप लोग प्लीज़ दूसरों को भी वीडियो सजेस्ट करें, शेयर करें दोस्तों, ताकि और भी स्टूडेंट की हेल्प हो सके। ओके, हाँ मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से। ओके, तो seventy eight, which sociologist has given the occupation theory of the organ of caste? तो सेवेंटी एट का आपका आंसर होने वाला है C. Okay. Seventy nine, which sociologist study the Lokhande village of Pune district of Maharashtra? Maharashtra के पुणे जिले के लोनीखंड गांव के अध्ययन किस समाजशास्त्री ने किया था? देख रहे हैं आप कितना ज़्यादा who side वाले क्वेश्चन पूछे, किसने कहा था किसने नहीं, आप कितने नाम याद रख पाएंगे। अभी तक मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं लगे, बट अगर आप who side वाले आ गए तो सभी इंपॉर्टेंट है, आपको फ्री वाले हंड्रेड के हंड्रेड पूरे के पूरे करने हैं। ओके, सेवेंटी नाइन का आपका आंसर होगा ए वाला।
Okay, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटी की तरफ। Whose statement among the following is that Hindu attitude are still in favour of the joint family? तो क्वेश्चन नंबर एट्टी जो हमारा उसका आंसर होगा हमारा डी, कापड़िया। बढ़ते हैं एट्टी वन का। Which of the following is the author of the structure of Hindu society? The structure of Hindu society के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो एट्टी वन का हमारा आंसर होगा ए वाला। Okay, N K Bose. Who said Hindu marriage is sacrament? किसने कहा था हिंदू विवाह एक संस्कार है? तो कापड़िया ने कहा था, वेस्टमार्क ने कहा था, एच आर रिवर्स ने कहा था, लूसी मेयर ने कहा था। तो एटी टू का आपका जो आंसर होने वाला है my dear friends वो होगा ए, कापड़िया ने कहा था। Eighty three, how many languages are prevalent in India? Bharat में कितनी भाषाएं प्रचलित हैं? तो एटी थ्री का जो आपका आंसर होगा दोस्तों वो होगा A one seventy nine. Okay, eighty four, which sociologist considered the root cause of the problem of the tribes in the is the result of exploitation? So eighty four का जो आपका आंसर होने वाला है वो होगा आपका ए वाला, ए आर देसाई। ओके, आप बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटी फाइव की तरफ। Which state has the largest population on of Dalits? Dalit को की सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य में बताइए? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार या हरियाणा, बताइए कहाँ पे? तो एटी फाइव का आपका आंसर होगा बी, उत्तर प्रदेश में। ये क्वेश्चन आप लोग फिर भी चेक कर लीजिएगा। ओके, ये क्योंकि टाइम टू टाइम जब जनसंख्या बढ़ती है उस हिसाब से होता रहता है। Question number eighty six, Kaka Kalelkar commission has considered the basis in the determination of backward class. Kaka Kalelkar आयोग ने पिछड़े वर्ग के निर्धारण में आधार माना किसको? व्यक्ति को, परिवार को यानी फैमिली को, जाति को यानी कास्ट को, व्यवसाय को यानी ऑक्यूपेशन को। तो एटी सिक्स का जो आपका आंसर होगा वो होगा सी, जाति को। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन क्या कह रहा है? Which article give the right to establish education institute to minorities based on religious and language? कौन सा अनुच्छेद धर्म और भाषा पर आधारित अल्पसंख्यकों को शिक्षण संस्थाएं स्थापित करने का अधिकार देता है? तो सत्तासी का आपका आंसर होगा ए, आर्टिकल तीन तीस। Okay, who has considered religious as the main basis in the origin of caste? जाति की उत्पत्ति में धर्म को प्रमुख आधार किसने माना है? ब्लट ने, कोले ने, मैकाइवर ने, हॉकर्ट व सेनार्ट ने। तो अठासी का जो आपका आंसर होने वाला है वो होगा option D is the correct answer. अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नवासी की तरफ। In which of the following are avoidance relation found? मतलब परिहन संबंध किस किन में पाए जाते हैं? जीजा साली में, पुत्र वधु ससुर में, या देवर भाभी में, या नंद भाभी में? तो नवासी का जो आपका आंसर होने वाला वो होगा बी वाला। ओके, पुत्र वधु और ससुर जी में। Okay, ninety, who said it required any army of experts for the study of caste system? देखिए फिर से कहा, किसने बताया, किसने कहा कि जाति व्यवस्था के अध्ययन के लिए विशेषज्ञों की एक सेना की आवश्यकता है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन्टी का आंसर क्या होगा? ए वाला होगा। जब हम लोग अपने हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे पूरे, हाँ, उसके बाद में कुछ बातें आपको Sociology के एग्जाम से रिलेटेड मुझे आपको बतानी, तो वीडियो आप लोग एंड मत करना। ओके, पूरी वीडियो देखना। ओके, Question number ninety one क्या है, who first use the term teknonym? बताइए माध्यमिक संबोधन नामक अवधारणा का सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया है? टाइलर, मजमूदार, कापड़िया या मॉर्गन ने? So question number ninety one का जो हमारा आंसर होने वाला है वो होगा ए, ओके, टाइलर ने। अभी तक हमारे मजमूदार से रिलेटेड भाई कोई क्वेश्चन नहीं है, किसी में भी ऑप्शन हमारा सही नहीं निकला इनका। In which tribes Covid system is prevalent in India? Bharat में सह प्रसविता की प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? खासी, उरांव, मुंडा, टोड़ा में। बताइए। तो बानवे का हमारा आंसर होगा टोड़ा में। ओके, तिरानवे की तरफ बढ़ते हैं। The family which a person creates after marriage is, विवाह के बाद व्यक्ति जिस परिवार की रचना करता है वह क्या होता है? बताइए आ, क्या होता है? बताइए, आप लोग बताइए क्या होता है, गेस करिए अच्छा आंसर, फिर मैं बताता हूँ। रिप्रोडक्टिव फैमिली, ये तो बायो में भी क्वेश्चन था हमारे। Ninety four, in which tribe Tharwad is called to joint family? Tharwad किस जनजाति में प्रचलित संयुक्त परिवार कहा जाता है? गारो, Nair, Khasi, Bhil. So question number ninety four का आंसर होगा B. Ninety five, Nikah is a specific agreement that aim to produce children and declare them valid, who said? निकाह एक विशिष्ट समझौता है जिसका उद्देश्य बच्चे उत्पन्न करना और उनको वैध घोषित करना है। किसने कहा था? अमीर अली ने, कापड़िया ने, मुल्ला ने, हिदाय ने। सो नाइन्टी फाइव का जो आंसर आपका होगा वो होगा सी ने, मुल्ला ने कहा था। ओके, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स क्या कहता है? Which of the social philosopher called sociology social physics? किस सामाजिक दार्शनिक ने समाजशास्त्र को सामाजिक भौतिक कहा है? अगस्त कॉम्ट ने, पैरेटो ने, मैकाइवर ने, हर्बर्ट स्पेंसर ने। तो नाइन्टी सिक्स का जो आपका आंसर होगा वो होगा ए, अगस्त कॉम्प्स्टर ने। ओके, नाइन्टी सेवन की तरफ बढ़ते हैं। French Revolution took place in the year. देखिए अब इसका कोई मैं क्या बताऊं, कुछ कहना नहीं मुझे। नाइन्टी सेवन का आपका आंसर होगा ए, मैं क्वेश्चन ही नहीं पढ़ूंगा, पूरा रिव्यू दूंगा इस पेपर का, बस आप लोग पूरी वीडियो एक बार खत्म हो जाने दीजिए। Who gave the name Harijans to the untouchable untouchables? अस्पृश्य को हरिजन नाम किसने देता है? भारतीय संविधान ने, बी आर अम्बेडकर ने, एम के गांधी ने, जी एस गोरैया ने। तो नाइन्टी एट का आपका आंसर होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एम के गांधी ने, मनमोहन दास करमचंद गांधी जी ने। Mark out the primary group among the following. निम्नलिखित में प्राथमिक समूह को चिन्हित करें। ट्रेड यूनियन के सदस्य, परिवार, इतिहास के विद्यार्थी, सामाजिक कार्यकर्ता। तो नाइन्टी नाइन का आपका आंसर होगा बी वाला, परिवार। Hundred, community communist manifesto was written by, communist manifesto को लिखा है किसने? स्टालिन, कार्ल मार्क्स, लास्की या जॉर्ज बर्नार्ड शाह ने। तो आपका हंड्रेड वाला जो एम सी क्यू होगा दोस्तों बी होगा।
आप कुछ काम की बात कर लेते हैं दोस्तों। काम की बात दोस्तों ये करना है कि क्या दोस्तों ये जो हमने पेपर पढ़े हैं, ये हंड्रेड एम सी क्यू ये जो पढ़े हमने, हाँ, क्या ये सुफिशिएंट है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से? आपको लगता है क्या ये सुफिशिएंट है? मुझे नहीं लगता कि ये बिल्कुल भी सुफिशिएंट है। आप इसके भरोसे सिर्फ एग्ज़ाम नहीं दे सकते, आपको थोड़े और एम सी क्यू पढ़ने की ज़रूरत है। ओके, आपको अलग से एम सी क्यू पढ़ने ही पढ़ने हैं। ओके, अब वो कैसे पढ़ने हैं आप लोग थोड़ा ढूंढिए, नहीं मिलते हैं दोस्तों कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करता हूँ पूरी वीडियो बनाने की। कल पॉलिटिकल साइंस पे आएगी। अगर आप आप लोगों ने कोई कमेंट किया था, अगर आपको Sociology पे अलग से वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बता दीजिएगा। ओके ओके एंड इसके साथ ही दोस्तों एक चीज़ मैं और बताना चाहता था कि uh, जैसा कि Sociology में मैंने भी पेपर देखा, इसमें who said के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आए हैं। अगर क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते तो बच्चे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में आने वाले हैं। तो मैंने सोचा है कुछ ना कुछ अभी मैं आपके लिए इसमें तो थोड़ा सा सोच के वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये पेपर काफ़ी ईजी आना चाहिए था, बट ये ईजी नहीं आया, काफ़ी डिफिकल्ट पेपर आपके सामने प्रेजेंट किया गया है। ओके, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन आते थे Sociology में वो काफ़ी बेसिक क्वेश्चन आते थे, क्योंकि Sociology क्या है, समाजशास्त्र, आपके सामने आपके समाज में सोसाइटी में क्या है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते थे। क्योंकि अगर सिंपल क्वेश्चन सिंपल पेपर आता है तो मुझे नहीं लगता उसमें आपको ज़्यादा पढ़ने की फिर ज़रूरत पड़ेगी, फिर आप उसको थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा के उसके आंसर दे सकते हैं। बट अगर ऐसा नहीं हुआ तो काफ़ी प्रॉब्लम होने वाली है। फिर जो हंड्रेड एम सी क्यू दिए हुए हैं दोस्तों, इनको आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है, इनको आपको पढ़ ही लेना किसी भी कीमत पर। ओके, जो हंड्रेड एम सी क्यू आपको मिले हैं। ओके, बाकी दोस्तों कोई और अपडेट चाहिए हो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, at the rate legal glossary आपको मिल जाएगा हमारा, एंड सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जो जो इंपॉर्टेंट है दोस्तों उसको ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेश्चन हो, मिलेंगे दोस्तों इंस्टाग्राम पे। आप लोग कोई भी शिकायत हो इंस्टाग्राम पे आप मैसेज कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं यूट्यूब पे दोस्तों, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। Thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए। आप लोगों के लिए मेहनत करना मुझे बहुत पसंद है दोस्तों, इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है दोस्तों अपने फ्रेंड से शेयर कर, अपने जूनियर सीनियर से हमारे चैनल के बारे में ज़रूर बताएं दोस्तों, ताकि उन सभी की हेल्प हो दोस्तों। एंड वीडियो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। ओके, thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।